अर्जुन और किरात रूपी शिवजी का युद्ध। कथा कुछ ऐसी है कि बारह वर्ष का वनवास और एक वर्ष का अज्ञातवास पाए पांडवों को श्री कृष्ण ने अलग अलग कार्य सौंपे थे। उन्होंने अर्जुन को दिव्यास्त्रों को इकट्ठा करने भेजा था। इसमें सबसे जरूरी पाशुपत अस्त्र था जो कि शिवजी के ही पास था, इसलिए अर्जुन उनकी तपस्या करने लगा। उधर महादेव शिव ने अर्जुन की परीक्षा लेने के लिए किरात शिकारी का वेश धारण किया और वहां पहुंच गए जहां अर्जुन तपस्या कर रहा था। उसी समय मुकासुर नाम का एक दैत्य जंगली सुअर बनकर उस नगर में आतंक मचा रहा था। उसके उत्पात से ऋषिमुनियों के आश्रमों में कोलाहल मच गया। इससे अर्जुन का ध्यान भंग हो गया। विकराल सुअर को उत्पात मचाते देखकर उसने धनुष उठाया और बाण चला दिया, लेकिन अर्जुन ने देखा कि सुअर के शरीर में दो तीर एक साथ आ घुसे थे। इधर उधर नजर फिराने पर वही किरात थोड़ी दूर पर धनुष ताने खड़ा था। सुअर को किसने मारा, इस बात पर अर्जुन और किरात बहस करने लगे। अहंकार में अर्जुन ने खुद को श्रेष्ठ गुरु का शिष्य और श्रेष्ठ कुल का पुत्र बताया। इसके बाद शिवजी और अर्जुन में युद्ध छिड़ गया। अर्जुन के सभी बाणों को किरात ने काट डाला, लेकिन किरात को खरोंच तक नहीं लगी। अर्जुन ने किरात पर तलवार फेंकी, लेकिन वह टूट गई। निहत्थे अर्जुन ने एक विशाल पेड़ उखाड़कर किरात पर फेंका, लेकिन किरात के शरीर से टकराते ही पेड़ तिनके की भांति टूटकर बिखर गया। इसके बाद किरात ने अर्जुन को उठाकर दूर फेंक दिया। शिवजी का स्पर्श पाते ही अर्जुन सोचने लगा कि मैं तो शिवजी की तपस्या करने आया था और ये कहाँ युद्ध में उलझ गया। ऐसा सोचते ही अर्जुन ने रेत से शिवलिंग बनाया और पूजा करने लगा। इसी बीच किरात ने उसे फिर ललकारा। अर्जुन ने इस बार जैसे ही किरात को देखा तो अवाक रह गया, क्योंकि जो फूलों की माला अर्जुन ने शिवलिंग पर चढ़ाई थी वही किरात के गले में दिख रही थी। यह देखकर अर्जुन को समझ में आ गया कि किरात के रूप में कोई और नहीं स्वयं भगवान शंकर हैं। अर्जुन किरात के चरणों में गिर पड़े और उसने क्षमा मांगी। तब शिवजी अपने असली रूप में प्रकट हुए। अर्जुन ने वहीं शिव पूजन करके उन्हें प्रसन्न किया। देवाधिदेव शिव ने अर्जुन के भक्ति और साहस की भूरी भूरी प्रशंसा की और वरदान स्वरूप अभेद्य पाशुपत अस्त्र दिया और युद्ध में विजय होने का वरदान भी दिया। ऐसी ही मजेदार वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।